हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करूंगी कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। ईश्वर से प्रार्थना करूंगी आपको हमेशा खुश रखे और जो ये प्यारी प्यारी आंखें हमारी वीडियो को देख रही है वो हमेशा खुश रहे, उनकी आंखों में कभी दुख के आंसू ना हो। इसी प्रार्थना के साथ आज की वीडियो की शुरुआत करूंगी। दोस्तों स्क्रीन पर आपको देखिए दो मछली दिखाई दे रही होगी, सिल्वर और गोल्ड। पहले नंबर की सिल्वर है, सेकंड नंबर की गोल्ड है। ये दोनों में से कोई एक आपको चूज़ करनी है। उसके बाद हम देखेंगे कि आपका भाग्य आपको कहाँ ले जाना चाहता है और आखिर क्या सावधानियाँ आपको रखनी है, किन चीज़ों का आपको विशेष अपने फ्यूचर में ध्यान रखना है। ये सब कुछ बातें इस वीडियो में आपको क्लियर होने वाली। बहुत ही खास वीडियो है, प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करेंगे हर हर महादेव का नाम लेकर। जल्दी से कोई एक नंबर वन या टू चूज़ कर ले। पहले नंबर की फ़िश जिसने भी चूज़ करी है, मछली यानी कि सिल्वर कलर की जिसने चूज़ करी है, देख लेते हैं आपके भाग्य में क्या लिखा है, जिसका आपको विशेष ध्यान रखना होगा, किस तरह से आपको अपने भाग्य को समझना होगा। तनाव कम होने से नए उत्साह के साथ काम करने की कोशिश आपके द्वारा की जाएगी। आपसे जुड़ा कोई व्यक्ति आपको प्रेरणा देने की कोशिश करेगा। उनके साथ के कारण कठिन कामों को भी आप आसानी से कर पाएंगे। पूरी मेहनत और लगन के साथ आप काम करेंगे, जिससे बड़ी से बड़ी समस्या आपकी दूर होगी। आपसी सामंजस्य से समस्याएं भी दूर होगी। अहंकार से बचने की सलाह आपको दी जा रही है। पूरे विश्वास के साथ आप काम करें। लोगों के द्वारा आपके काम में बाधा डालने की कोशिश की जा सकती है। अभी के समय में अकेले ही काम करना आपके लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि किसी पर बिना सोचे समझे विश्वास करना आपको दिक्कत दे सकता है। अपना विश्वास जगाने की कोशिश करें, लेकिन परिस्थिति आपको कठिन महसूस होगी। जिन लोगों का प्रभाव आप पर बना रहता है उनकी नाराज़गी आपको बेचैन कर सकती है। योग्य लोगों का साथ भी आपको प्राप्त होगा। करियर की अगर बात करें तो अन्य लोगों पर निर्भर रहना आपके लिए नुकसान का कारण बनेगा, इसलिए हो सके तो जितना जल्दी आप इंडिपेंडेंट हो जाए, क्योंकि अगर आप डिपेंडेबल रहेंगे तो कहीं ना कहीं ये चीज़ आपको आगे जा कर के परेशान कर सकती है। संयम के साथ बड़े लक्ष्य की सफलता के लिए काम करते रहें, धैर्य रखें और सिर्फ मेहनत पर ध्यान दें। सफलता जरूर मिलेगी, लेकिन धीरज रखना होगा। आपका भाग्य बहुत उज्जवल है, आपको जीवन में वो सारी उपलब्धियां मिलेगी जिसके लिए आपने प्लानिंग कर रखी है। उन सारी उम्मीदों पर आप खरे उतरेंगे जो लोगों ने आपसे लगा रखी है, आपके परिवार के सदस्यों ने आपसे लगा रखी है। यहाँ तक कि आपके जलने वालों को भी बहुत ही जल्दी करारा तमाचा मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि अब आपके द्वारा जो कोशिश की जा रही है उनके परिणाम मिलने का समय आ चुका है।
आपकी इच्छा शक्ति को बढ़ाइए, प्रयत्नों में बदलाव करिए, बहुत जल्दी आपको मार्गदर्शन मिलता हुआ दिखाई देगा। और प्रयत्नों में जिस तरह से सतर्कता आप बरत रहे हैं उसी तरह से परिणाम आपके सामने आने वाले हैं और बहुत जल्द आप उन ऊंचाइयों पर पहुंचने वाले हैं जिन ऊंचाइयों पर पहुंचने के लिए लोगों को काफ़ी मेहनत की ज़रूरत पड़ती है, काफ़ी परिश्रम करना पड़ता है। लेकिन आप अपने अनुभवों के माध्यम से, आप अपने संघर्ष के माध्यम से बहुत ही कम उम्र में उस मुकाम तक पहुंचने में कामयाबी हासिल करेंगे। परिवार के लोगों का साथ पूरी तरह से आपको मिलेगा, जिससे कि आपकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो भी दूर होगी। कर्ज पूरी तरह से आपका खत्म होने वाला है। पैसों का उपयोग फिर आप ठीक से करिएगा। मान लीजिए आपके पास आपके इनकम के स्रोत बढ़ रहे हैं, पैसा आपके पास आ रहा है, बहुत अच्छी इनकम आपकी हो रही है, लेकिन फिर उन पैसों को किस तरह से खर्च करना है ये चीज़ भी आपको समझनी होगी। ऐसा नहीं कि आप पैसों को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर खर्च कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने लग गए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको पैसों को फिर तोल मोल के खर्च करना होगा। मौज मस्ती के कारण आप अपने लक्ष्य से भी विचलित हो सकते हैं, इसलिए जितना हो सके आप अपने लक्ष्य पर ही कॉन्सेंट्रेट रखो। कभी-कभी आपके साथ ये चीज़ होता है कि आप अकेले रहते हैं जब तो आप अपने लक्ष्य के प्रति कॉन्सेंट्रेट बिठा पाते हैं, लेकिन जैसे ही नेगेटिव लोगों के बीच में जाते हैं आपका कॉन्सेंट्रेट बिगड़ जाता है। तो इन लोगों से जितनी जल्दी हो सके दूरी बना करके रखें। जिन बातों में सुधार करना चाहते हैं वक्त के अनुसार आपको सुधार करना ही होगा, क्योंकि अगर आपने सुधार नहीं करा तो बहुत जल्दी आप फिर प्रॉब्लम में आ सकते हैं। देखिए, बदलाव बहुत ज़रूरी है लाइफ में। हमें खुद के नेचर में बदलाव करना होगा, लोगों के बदलाव को स्वीकार करना होगा। अगर मान लीजिए कोई आपसे बहुत अच्छी बात कर रहा है, लेकिन थोड़े दिनों बाद उसका नेचर चेंज हो जाता है, क्योंकि आप उसके लायक नहीं रहे। मतलब कहने का मतलब तात्पर्य ये है कि उसे पहले आपसे पैसों की ज़रूरत थी, जैसे आपने मना कर दिया अब उसका मूड चेंज हो गया, वो आपसे अच्छे से बात नहीं कर रहा। तो इस बदलाव को स्वीकार करें, उसकी सोच को समझे कि कितनी छोटी सोच का इंसान है। उसके ऊपर आपको मुस्कुराना चाहिए, मुस्कुराकर उसे जवाब देना चाहिए कि तू कितनी छोटी सोच के इंसान हो जो अपने मतलब के लिए हमेशा मेरा यूज़ करते हैं और आगे भी करोगे तो मैं ज़रूर तैयार हूँगा, टेंशन ना ले। इस सोच के साथ सामने वाले को फेस करोगे तो कभी भी किसी पर गुस्सा नहीं आएगा, हमेशा मुस्कुराते रहोगे। धोखा बहुत लोगों से खाया है, आगे भी खाओगे, इसलिए अभी भी कह रहे कि भावनाओं में बहना नहीं है, थोड़ा सा प्रैक्टिकल हो, थोड़ा सा स्वार्थी हो, अपने लिए सोचे, अपने परिवार के लिए सोचे। लोगों की अगर मदद भी कर रहे हैं तो अपनी आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए, अपनी कंडीशन को ध्यान में रखते हुए लोगों की मदद करना सीखे, वरना आप पछताएंगे। सेकंड नंबर की बात करें, जिसने भी गोल्ड कलर की फ़िश चुनी है, देख लेते हैं उनके लिए क्या लिखा है भाग्य में, क्या कह रहे हैं Tarot card.
भावनात्मक तकलीफ आपके विचारों की वजह से हो रही है। बहुत ज़्यादा विचार आते हैं, समझ में नहीं आता इतने विचार कहाँ से आ जाते हैं। एक विचार ख़त्म नहीं होता कि दूसरा विचार आ जाते हैं। जप कर रहे हैं, कोई माला जप रहे हैं या कोई पाठ कर रहे हैं तो उस समय भी माइंड आपका स्थिर नहीं रहता है। बहुत ज़्यादा मेंटली पता नहीं क्यों माइंड इतना ज़्यादा चल रहा है, बेमतलब चल रहा है, जहाँ नहीं जाना चाहिए वहाँ चला जाता है। आप तो बैठे हुए मंदिर में, लेकिन आपका माइंड पता नहीं कहाँ चला जाता है। निराशा के कारण आप अपनी ऊर्जा को नकारात्मक बना रहे हैं। सिर्फ नेगेटिव अगर आप अपनी सोच को बना रहे हैं, अपनी एनर्जी को अगर नेगेटिव बना रहे हैं, तो उसके पीछे मात्र एक रीज़न है, आपकी सोच, आपकी बेचैनी, आपका डर, आपकी निराशा। ये सारी चीज़ें एक ही हैं। आप निराश होंगे तो आपको बेचैनी होगी, आपको बेचैनी होगी तो आपको डर लगेगा, आपको डर लगेगा तो बहुत ज़्यादा आप सोचोगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा विचार आएंगे। तो इसलिए ज़रूरी है फ्रीली होने का, बिल्कुल फ्री रहिए, माइंड में कोई टेंशन नहीं होना चाहिए, अपने प्रेजेंट को एंजॉय करें, ना पास्ट का टेंशन ना फ्यूचर का टेंशन। पैसों से संबंधित महसूस होने वाली व्यर्थ की चिंता को दूर करिए। बहुत ज़्यादा चिंता चल रही है, रिलेशनशिप में भी छोटी मोटी तकरार चलती रहती है, ये बड़े विवाद में तब्दील सिर्फ और सिर्फ आपके नेगेटिव रवैये की वजह से होता है। इसलिए हर चीज़ को लाइटली लेने की कोशिश करिए, थोड़ा पैशन रखिए, इतना ज़्यादा हड़बड़ाना नहीं है, इतना ज़्यादा चिड़चिड़ा नहीं होना, इतना ज़्यादा क्रोध नहीं करना है। अगर कोई कुछ कह रहा है, कोई चिल्ला के भी कह रहा है या कोई गुस्से में कह रहा है या कोई गलत भी कह रहा है आपके बारे में, तो उस बात को समझिए, उस बात पर कॉन्सेंट्रेट करिए। कभी-कभी क्या होता है दोस्तों कि जो आलोचक होते हैं वो कुछ ऐसी बातें कह जाते हैं जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी होती है उनको बदलना। मान लीजिए किसी ने बोल दिया कि तेरा तो बोलने का ढंग बहुत बेकार है, तो थोड़ा आप समझिए उस बात को, हो सकता है हमारे अंदर हमें बदलाव करने की ज़रूरत है, तो उसे आपको thank you कहना चाहिए, क्योंकि उसने आपकी कमियों को बताया। वरना इस दुनिया में तो ऐसे लोग हैं जो झूठी तारीफ़ करते फिरते और आप उसे सच मानते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आलोचक को भी आपको कहीं ना कहीं सोचना चाहिए उस बारे में कि सामने वाला ऐसा बोल रहा है तो उसके पीछे का रीज़न क्या है, कहीं वो सही तो नहीं है, ठीक है। और सच को स्वीकार करने की आदत डालें, सच से भागने की आदत मत डालें। अपनी कमियों को सुधारना है तो आलोचकों का भी सम्मान करना होगा, तब जाके आप पॉजिटिव बनेंगे। नकारात्मक विचारों के कारण परिस्थिति के साथ लड़ने का जज्बा जो है आपका बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन ये आपका विश्वास है या जिद, इस बात को समझने की कोशिश आपको करनी होगी। अपने लक्ष्य को ध्यान में रखें और हर एक कदम उठाने के लिए ज़रूरी है आपका लक्ष्य।
किसी भी बात के कारण लोगों को दुख ना पहुंचे आपकी तरफ से, इस बात का भी ध्यान रखें। अपनी परिस्थिति बदलने का मौका बार बार आपको दिया जा रहा है और आप केवल नकारात्मक बातों में उलझे रह रहे हैं, जिससे स्थिति का आप ठीक से फ़ायदा नहीं उठा रहे हैं। देखिए, भगवान आपको बार बार मौका दे रहे हैं, आपके इनकम सोर्स बढ़ाने का मौका दे रहे हैं, आपके भविष्य को संवारने का मौका दे रहे हैं, उज्जवल भविष्य का मौका दे रहे हैं। वो कंडीशनें क्रिएट करते हैं उन कंडीशनों से उभरने के लिए, लेकिन आप समझ नहीं पा रहे। समझना होगा, समझने के लिए दिमाग को शांत करना होगा। अगर कंडीशन अपोजिट चल रही है तो दिमाग को शांत करें, धैर्य रखें, एकांत में या मंदिर में जाकर के समय बिताएं, वहाँ आपको समझ में आएगा कि आखिर आपके साथ क्या हो रहा है। जो फ़ायदा, जो अवसर मिल रहे हैं, स्वर्णिम अवसर, वो सिर्फ आपकी नेगेटिव बातों की वजह से आप कहीं ना कहीं उनका फ़ायदा नहीं उठा पा रहे। निराशा दूर करने के लिए सकारात्मक बातों पर ध्यान रखें और जहाँ से नेगेटिव एनर्जी मिल रही है वहाँ से दूर हो जाए। जहाँ पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, जहाँ कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है किसी से बात करने पर, उसी बंदे से बात करें, पिछली बातों को छोड़कर आगे बढ़ने की कोशिश करें। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।